हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। तो इस वीडियो में मैं आपको एक बढ़िया सी इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूँ कि हम लोग अपने चैनल पर vedic maths का फ्री कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं। अभी तक हम लोग आपको बताते थे, केवल हम लोग क्या, मैं ही आपको बताता था कि अपने चैनल पे कोचिंग्स के बारे में, स्टडी मटेरियल के बारे में, ओलंपियाड के बारे में। तो अभी हमको लगता है कि थोड़ा सा कुछ थोड़ी बहुत जो अपने पास नॉलेज है तो कोशिश करके आपके साथ शेयर करते हैं। तो vedic maths का कोर्स हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट अपने यूट्यूब चैनल पे शुरू करने जा रहे हैं। इसके बारे में मैं आपको डिटेल बता देता हूँ, क्या है ये कोर्स, क्या है vedic maths, कब से शुरू करेंगे, क्या होने वाला है इसमें। तो देखते रहे-, देखिएगा इस वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ vedic maths है क्या। vedic maths जो है वो एंशिएंट सिस्टम है मैथमेटिक्स का, ठीक है, which was discovered from Vedas. ऐसा कहा जाता है कि ये वेदों से डिस्कवर किया गया था और जिन्होंने इसको डिस्कवर किया था उनका नाम था स्वामी भारती ती-, कृष्णा तीर्थ जी महाराज, ठीक है। ये इनका जो बर्थ था 1884 में हुआ था और ये 1960 तक ही वाज अलाइव। तो इन्होंने vedic maths में काफ़ी काम किया, जो भी हमारे वेदास अवेलेबल थे उनमें से vedic maths के फार्मूला सूत्रों को ढूंढा और हमारी जनरेशन को, हमसे पहली जनरेशन को vedic maths से अवगत कराया। He is also regarded as the father of Vedic maths. Vedic mathematics के जो फादर हैं वो स्वामी भारती कृष्णा तीर्थ जी महाराज हैं। ये आपको बताना इसलिए ज़रूरी है कि हम उनका वर्क पढ़ रहे हैं तो उनको क्रेडिट देना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। vedic maths में जो भी वेदों से वो निकाल पाए उसमें 16 सूत्र हो सक-, होते हैं और 13 उपसूत्र होते हैं, ऐसे बोलते हैं उपसूत्र, ठीक है। Vedic math is a form of mental maths. ये बेसिकली मेंटल maths है where we learn to see mathematical problems differently. सबसे बड़ी बात है कि हम इसमें सीखेंगे मैथमेटिक्स प्रॉब्लम को डिफरेंटली देखना और उनको सॉल्व करना in a fast, easy and unconventional manner. Differently और अनकन्वेंशनल, ये दो चीज़ें यहाँ पे इंपॉर्टेंट हैं। कैसे, मैं आपको बता देता हूँ कि जब आप सिंपल सम करते हो, सपोज आप करते हो 16 प्लस 14, तो आपके कन्वेंशनल मेथड है, आपको स्कूल में पढ़ाया गया है कि 16 में 14, कई बार आप ऐसे ऐड कर देते हो 16 14 6 4 10 1 1 2 एंड देन 3, ऐसे ऐड कर देते हो। कुछ लोग डायरेक्टली भी इसको 16 14 30 कर सकते हैं, कई तरह से हम इसको ऐड कर सकते हैं। लेकिन जब आप vedic maths से बात, बात करते हो, vedic maths के बारे में बात करते हो, तो इन कन्वेंशनल मेथड को छोड़ के और दूसरे मेथड आपको बताए जाते हैं इनको सॉल्व करने के। सपोज आपको मल्टीप्लाई करना है, फॉर एग्जांपल, अ, 99 इंटू 91, ठीक है, तो कुछ लोग इसको ऐसे करेंगे, 1 से करेंगे 99, फिर इंटू नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन, एट्टी वन और नाइन, अ, नाइन्टी, ठीक है, फिर इसको आप जोड़ के लिखोगे। ये कन्वेंशनल मेथड है जो शायद हमने, जो शायद क्या हमने स्कूलों में सीखा है, लेकिन इसमें vedic maths में आपको इन चीज़ों के कन्वेंशनल मेथड बताए जाएंगे।
तो vedic maths इसलिए डिफरेंट है क्योंकि वो आपके ब्रेन को चैलेंज करता है, आपके ब्रेन को ये बताता है कि जो आपने अभी तक सीख लिया उसी चीज को करना है लेकिन डिफरेंट तरीके से करना है, तो आपका ब्रेन स्टिमुलेट होता है। vedic maths का बेनिफिट क्या है, इसका बेनिफिट्स भी यहीं से आता है। Vedic maths is a collection of technique sutras, technique या सूत्र का कलेक्शन है ये, to do mathematical calculations in a fast and easy way. Improves logical thinking. Logical thinking क्यों इंप्रूव करता है? क्योंकि आप अभी तक बचपन से जो पढ़ते आ रहे हो वो आपको वही चीज पढ़ा रहा है लेकिन डिफरेंट तरीके से, डिफरेंट एस्पेक्ट से, तो आपका ब्रेन डिफरेंट एस्पेक्ट में सोचना शुरू करता है। कैलकुलेशन स्पीड इंक्रीज होती है by understanding it well and doing regular practice. Regular practice इसकी बहुत जरूरी है, वरना तो आप भूल जाओगे। रेगुलर प्रैक्टिस से क्या होगा, ब्रेन स्टिमुलेट होगा और कंसंट्रेशन इंप्रूव होगी आपकी, क्योंकि आप जब अपने दिमाग को ये चीज़ बताओगे अरे यार ये तो मैंने सीखा हुआ है, अच्छे से सीखा हुआ है, लेकिन अब इसी चीज़ को मुझे दूसरी तरह से सोचना है, तो आपका ब्रेन स्टिमुलेट होगा और आपकी कंसंट्रेशन इंप्रूव होगी। Develops ability to think and perform differently. Differently वही जो मैं आपको बता रहा हूँ कि थिंक और परफॉर्म डिफरेंटली, ये आपका जो माइंड है वो डिफरेंटली थिंक करेगा, डिफरेंटली परफॉर्म करेगा। Improve calculation speed, saves time in competitive exam. Competitive exam जो बच्चे देते हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ये आपका टाइम सेव करता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के दौरान। ठीक है, अब जो ये मैं कोर्स आपको बता रहा हूँ इसके फीचर्स क्या हैं। Covers all the useful concepts and methods of Vedic maths. Useful concepts and methods मैं बोल रहा हूँ, क्यों? क्योंकि vedic maths मतलब अनलिमिटेड है, एक चीज में से दूसरी चीज निकले जा रही है, दूसरी में से तीसरी चीज निकले जा रही है। तो मैंने सोचा है कि मैं आपको ऐसा कोर्स बना के दूं कि जो पढ़ने में आपको बोरिंग भी ना लगे, आप सोचो रहे ये क्या पढ़ा दिया, अब तो मुझे बोरिंग लग रहा है। तो मैं कुछ वीडियोस लेकर आया हूं, सपोज 20 से 25 वीडियो हैं जिसमें मैंने कोर्स को कंप्लीट करने की कोशिश करी है। अगर आप उतना सीखे फिर आपको लगा कि नहीं इन चीज़ों में मुझे इंटरेस्ट है, तो हम आगे और जो एडवांस टेक्निक्स हैं इसकी उसके बारे में भी बात कर सकते हैं। Focus on understanding and application of concepts to develop learners ability. इस इन वीडियोस में मैंने फोकस किया है कि जो कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूँ उसकी अंडरस्टैंडिंग और एप्लीकेशन आप लोग समझ पाएँ, जिससे कि आपकी एबिलिटी डेवलप हो। Sufficient examples for conceptual clarity. Conceptual clarity के लिए इसमें मैंने सफिशिएंट एग्जाम्पल दिए हैं, आपको सॉल्व करके दिखाए हैं। और बहुत बढ़िया चीज, प्रैक्टिस वर्कशीट्स भी मैं दे रहा हूँ आपको आफ्टर ईच लेक्चर। हर लेक्चर की प्रैक्टिस वर्कशीट्स भी मिलेंगी और ये आपको हमारी ऐप में अवेलेबल रहेंगी, वो आपको वीडियो के थ्रू बता दिया जाएगा। ठीक है, जो भी आप लेक्चर पढ़ोगे, जो भी मैंने लेक्चर पढ़ाया है, हर एक लेक्चर की एक एक वर्कशीट आपको मिलेगी जिसे आपको खुद से सॉल्व करना है बाय यूजिंग द मेथड जो आप उस वीडियो में सीखोगे, तो आपको और अच्छी कंसेप्चुअल क्लैरिटी आएगी। Friendly lecture duration, lecture duration बहुत फ्रेंडली है, 15 मिनट से लेकर 20 मिनट, 25 मिनट, 30 मिनट के लेक्चर हैं, ज़्यादा बड़े लेक्चर नहीं है। और ये 25-30 मिनट वाले कुछ कम ही है, मतलब ये ज़्यादा नहीं है।
जिससे क्या हो, जिससे कि आपको एक साथ बैठने में दिक्कत ना हो। अब मैं दो घंटे का लेक्चर बना दूं तो आप एक साथ बैठोगे नहीं, दो घंटे कौन बैठेगा, आपको लगेगा क्या बोरिंग सी चीज़ है। तो मैंने कोशिश करी है कि मैं लेक्चर ड्यूरेशन फ्रेंडली रखूं, जिससे आप एटलीस्ट एक वीडियो को पूरी एक बार में देख सकें। इस कोर्स को स्टडी कैसे करना है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। Follow the method and thinking being told in lecture even if you know other methods to solve it. ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, आपको वो चीज़ फॉलो करनी है जो लेक्चर में बताई जा रही है। जैसे अभी मैंने आपको बताया कि सपोज कोई, सपोज मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपने seventy three into thirty seven ये मल्टीप्लाई करना है। अब ये आपको करना तो आता है, कन्वेंशनली तो आप कर लोगे, लेकिन अब आपको उस मेथड से करना है जो कि वीडियो में बताया जा रहा है, ठीक है। तब आपको इस कोर्स को करने का फायदा है। अगर आप अपने मेथड से इसको करते रहोगे तो फिर इस कोर्स को करने का कोई फायदा नहीं। यूजुअली क्या है, बच्चा ये सवाल देखेगा, बोलेगा अरे ये तो मेरे को आता है, लेकिन जब आप इसको vedic maths से करोगे तो आपको पता चलेगा कि इसका आंसर आप देखते ही लिख सकते हो। मैं कोई ऐसा वो नहीं बनाने वाला हूँ क्लिक बेट टाइप की दो सेकंड में हल करें, है ना, कुछ आता है ना दो सेकंड में सॉल्व, तीन सेकंड में सॉल्व, मैं ऐसा कोई क्लिक बेट नहीं बनाने वाला हूँ। मैं सिंपल आपको लॉजिकल तरीके से vedic maths की चीज़ें बताने वाला हूँ इन वीडियोज़ में। Solve practice sheets by Vedic Maths method. Non-conventional videos are made keeping in view the youngest students. Sorry, ये तीसरा पॉइंट था, solve practice sheets by Vedic Maths method, non conventional methods, यानी कि जो भी प्रैक्टिस शीट आपको लेक्चर के बाद मिल रही है उसको आपको vedic maths के मेथड से सॉल्व करना है। यानी कि अगर ये चीज़ प्रैक्टिस शीट में आ रही है तो vedic maths में जो सिखाया गया उससे सॉल्व करना है, ना कि अपने आप कि मैं आंसर लेके आ जाऊँ, ठीक है। तभी तो सीख पाओगे, ये ईमानदारी आपने अपने साथ रखनी है। Videos are made keeping in view the youngest students. ये पॉइंट मैंने क्यों लिखा कि वीडियोस में कई बार आपको लैंग्वेज किडिश लग सकती है, ठीक है, किडिश लग सकती है, ऐसा लग सकता है कि मैं किसी बच्चे को पढ़ा रहा हूँ। तो मैंने कोशिश ये करी थी कि भाई जो है, जो भी मैं चाहता हूँ, मैं, मतलब मेरा मानना यह है कि जो मेरा कोर्स है टेन प्लस ईयर्स से लेके और एनी एज जो सीखना चाहे वो इस कोर्स को पढ़ सकता है। तो मैंने जब बनाया था तो उस समय मैंने दस से पंद्रह एज ग्रुप को ध्यान में रखते हुए ये वीडियो बनाया था कि दस से पंद्रह साल के एज ग्रुप के बच्चे इसको पढ़ें। लेकिन फिर मैंने धीरे धीरे उसमें एडवांस लेवल के भी क्वेश्चन ऐड कर दिए। एडवांस लेवल का मतलब डिजिट बढ़ जाती है, वो ही रहता है, मेथड वही रहता है। तो आपको कई बार ऐसा लग सकता है कि वीडियो जो है वो थोड़ी लैंग्वेज चाइल्डिश हो रही है, बट उससे आपको मतलब नहीं, आपको जो वीडियो का कंटेंट है वो देखना है। Even it feels challenging to understand some methods initially. अगर शुरू में आपको लग रहा है कि अरे यार ये मैं तो सोच नहीं पा रहा हूँ, ये जिस तरह बताया जा रहा है उस तरह मैं सोच नहीं पा रहा हूँ और जैसे मैंने अब तक पढ़ा है वही सही है, ठीक है, तो अपने आप को टाइम दो, रिलैक्स दो। उस दिन, उस दिन मत पढ़ो, हो सकता है उस दिन आपका ब्रेन काम नहीं कर रहा हो, फिर एक दो दिन बाद ट्राई करो उसी चीज़ को दोबारा से पढ़ने की। समटाइम्स क्या होता है, brain needs time to adapt unconventional method. कई बार होता है कि जो ब्रेन होता है हमारा उसको टाइम चाहिए होता है अनकन्वेंशनल मेथड को अडॉप्ट करने के लिए। तो इस तरह से अगर आप इसको पढ़ेंगे तो ये आपको मैक्सिमम बेनिफिट देगा। Who can learn this course, कौन कौन इसको पढ़ सकता है? जैसे मैंने अभी बताया कि this course is basically designed for the age group of ten plus years to everyone who wants to learn Vedic maths.
दस साल से छोटे बच्चे भी पढ़ सकते हैं, बट मुझे लगता है कि दस साल से अगर आपकी एज कम है तो आप अबेकस पे ध्यान दे सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पे हमारा गोल होता है माइंड को ग्रो करना, माइंड की एबिलिटी को डेवलप करना। और टेन प्लस ईयर है आप, टेन ईयर हैं तो आप इस कोर्स को पढ़ सकते हैं। अगर आप लेस देन टेन ईयर भी हैं, आपका मैथमेटिक्स में इंटरेस्ट है और आपको समझ आ रहा है तो पढ़िए, कौन मना कर रहा है, ठीक है। बट मेरा जो बनाने का पर्पस था वो ten plus years to any age group, जो भी पढ़ना चाहता है, स्कूल स्टूडेंट, कोई भी स्कूल स्टूडेंट, कोई भी, अगर आपको कल को maths लेना है तो भी, नहीं लेना है तो भी, इससे आपका क्या फ़ायदा होगा, आपकी Logical Thinking इंप्रूव होगी, ब्रेन का स्टिमुलेशन होगा और आप जो है कैलकुलेशन डिफरेंटली करना सीखेंगे। टीचर्स, टीचर्स ये कोर्स देख सकते हैं जो कि vedic maths सीखना चाहते हैं और दूसरों को vedic maths पढ़ाना चाहते हैं या vedic maths को अपनी लाइफ में यूज़ करना चाहते हैं। एस्पिरेंट्स, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के एस्पिरेंट्स हैं जो अपनी कैलकुलेशन स्पीड बढ़ाना चाहते हैं और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में टाइम सेव करना चाहते हैं और अपने कोलीग्स या जो कॉम्पिटिटर्स हैं उनके ऊपर एक्स्ट्रा एज चाहते हैं। लर्नर्स, कोई भी लर्नर जो मैथमेटिक्स से प्यार करते हैं, नहीं भी करते हैं, वो भी सीख सकते हैं क्योंकि ये बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है। तो कब से हम इसको स्टार्ट कर रहे हैं? हम इसको स्टार्ट कर रहे हैं eleventh March two thousand twenty four six thirty P M, daily six thirty P M पर एक वीडियो हमारे चैनल पे आएगा। इलेवेंथ मार्च डेट क्यों हमने रखी है? क्योंकि हमें लग रहा है कि बोर्ड्स को छोड़ के बाकी बच्चों के स्कूल के एग्जाम्स इलेवेंथ मार्च तक ख़त्म हो जाएंगे। हमने आठ दस स्कूलों का फीडबैक लिया है, होपफुली सभी के हो जाएंगे, कुछ एक के नहीं होंगे तो वो तो वीडियो पड़ा ही रहेगा यूट्यूब पे, आप देख सकते हो। टोटल कोर्स में अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव वीडियोज़ रहेंगे और ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि अगर आप ऑन एन एवरेज डेली का ट्वेंटी मिनट्स, फिफ्टीन से ट्वेंटी मिनट स्पेयर कर रहे हो वीडियो देखने के लिए और अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टीन मिनट्स ही आप यूज़ कर रहे हो वर्कशीट के लिए, मतलब मोटा मोटा आप मान के चलो तीस से पैंतीस मिनट अगर आप डेली दे दोगे बीस से पच्चीस दिन के लिए, तो पच्चीस दिन के बाद आप देखना आपको मैथमेटिक्स में और अपने ब्रेन में और अपनी थिंकिंग एबिलिटी में कितना डिफरेंस लगेगा। और छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर तब तक आप चाहें तो जितने भी लर्नर हैं जो सीखना चाहते हैं vedic maths या जो आपको लगता है कि वो सीख सकते हैं, उन्हें सीखना चाहिए, तो आप प्लीज़ ये वीडियो उन तक पहुंचा दें कि हाँ भाई इलेवेंथ मार्च तक से यहाँ पर vedic maths का कोर्स स्टार्ट होने वाला है। तो हैप्पी लर्निंग। अभी तो स्कूल के एग्जाम पे फोकस करो और फिर जब ये वीडियोस आएंगे, जब ये vedic maths का कोर्स आएगा तो आपसे फिर इन्हीं के बारे में बात की जाएगी। So all the best, keep studying, keep growing in life.